हेलो बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ की मैथ्स की worksheet 28 करेंगे। इस वर्कशीट में पार्ट चौदह, कितना बड़ा कितना भारी के सवाल दिए गए हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है, करके देखो। एक पत्थर को पानी भरे गिलास में डाल के देखो, क्या पानी ऊपर आया या नीचे आया? ये एक्सपेरिमेंट आप करके देखना और आप देखोगे कि पानी ऊपर आ जाएगा। नेक्स्ट है, पानी का स्तर ऊपर आया या नीचे गया, ऐसा क्यों हुआ, सोचो और लिखो। इसका उत्तर होगा, पानी का स्तर ऊपर आया क्योंकि पत्थर ने पानी को हटाकर उसकी जगह ले ली और जितनी जगह ली उतना पानी ऊपर आ गया। अब बच्चों थर्ड में हमें एक गिलास पानी को ऊपर तक भरना है और इसको एक कटोरी में रख लेना है। कोई पांच चीज़ें लेनी है, एक एक करके उनको पानी में डुबाना है। चीज़ों को पानी में डालने के बाद कितना पानी गिलास से निकलकर कटोरी में आया, चम्मच से पानी को नापना है और लिखना है। मैंने जिन जिन चीज़ों पर एक्सपेरिमेंट किया उन पांच चीज़ों के नाम लिखे हुए हैं और लिखा हुआ है कि कितना चम्मच पानी बाहर निकला। आप भी एक्सपेरिमेंट ज़रूर करना। हमें एक चित्र भी दिया गया है जिसमें एक्सपेरिमेंट करने का तरीका बताया गया है। सबसे पहले जो रबड़ है, रबड़ ने एक चम्मच पानी बाहर को निकाल दिया। फिर मैंने चाबी डाली तो चाबी डालने से दो चम्मच पानी गिलास से बाहर आ गिरा। फिर कंचा डालने पर दो चम्मच पानी, अंगूठी डाली तो एक चम्मच पानी गिलास से बाहर आकर कटोरी में गिर गया। कील डालने पर एक चम्मच पानी गिलास से बाहर आकर गिर गया। फिर जब बड़ा बटन डाला तब भी एक चम्मच पानी गिलास से बाहर आकर कटोरी में गिर गया। बच्चों, किसी भी वस्तु को पानी में डालने पर कुछ पानी बाहर आ जाता है। इसका मतलब है कि वस्तु पानी को हटाकर उसकी जगह ले लेती है। जितनी जगह वस्तु लेती है यह उसका आयतन कहलाता है। किसी वस्तु का आयतन उतना ही होता है जितना वह पानी हटाती है। सेकंड क्वेश्चन है, बिन्नी और मिन्नी ने एक आई ड्रॉप की बोतल की मदद से एक मापक जार बनाया है। उन्होंने पाँच मिलीलीटर की एक खाली आई ड्रॉप की बोतल को पानी से भरा, पानी को ग्लास में डाला और हर पाँच मिलीलीटर के बाद ग्लास पर निशान लगा दिया। उनके मापक जार को देखो और बताओ कि इसमें डाली गई चीज़ों का आयतन कितना है। देखो, उन्होंने चित्र भी बना रखा है। खाली जार में पंद्रह मिलीलीटर तक पानी है। बैटरी डालने पर ये थोड़ा ऊपर को खिसक गया और बीस को भी पार कर गया पानी। कील डालने पर पंद्रह से ऊपर आ गया पानी। बटन डालने पर बीस से थोड़ा सा नीचे और चाबी डालने पर पूरा बीस मिलीलीटर तक पानी आ गया।
अब हमें इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। खाली जार में पानी की मात्रा कितनी है? पंद्रह मिलीलीटर। सेकंड है, बैटरी का आयतन कितना हुआ? बाईस में से पंद्रह घटाया तो सात बचा, सात मिलीलीटर। और कील का आयतन कितना हुआ? अठारह में से पंद्रह घटाएंगे, तीन मिलीलीटर का आयतन हो गया कील का। बटन का आयतन हुआ उन्नीस में से पंद्रह घटाया तो चार आया, तो चार मिलीलीटर बटन का आयतन हुआ। चाबी का आयतन हुआ बीस माइनस पंद्रह, पाँच मिलीलीटर का। थर्ड क्वेश्चन है, एक पानी से आधी भरी बाल्टी में दस टमाटर डाले गए। टमाटर डालने के बाद पानी का स्तर तिरपन सौ मिलीलीटर से बढ़कर तिरसठ सौ मिलीलीटर हो गया। टमाटरों द्वारा हटाए गए पानी का आयतन कितना है वो हमें बताना है। अब तिरसठ सौ मिलीलीटर हो गया था तो तिरसठ सौ में से तिरपन सौ मिलीलीटर घटा देंगे, आंसर कितना आएगा? हज़ार मिलीलीटर। इसका मतलब है टमाटर द्वारा हटाए गए पानी का आयतन हज़ार मिलीलीटर हो गया और यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह एक सेंटीमीटर किनारे की लंबाई वाला एक घन है। क्या आप पता लगा सकते हो कि ऐसे कितने घन इस बड़े डिब्बे को पूरी तरह से भर सकते हैं? बड़े घन की लंबाई में एक सेंटीमीटर किनारे वाले कितने घन आ सकते हैं? तो दो घन आ सकते हैं। बड़े घन की चौड़ाई में एक सेंटीमीटर किनारे वाले कितने घन आ सकते हैं? तो चौड़ाई में छः एक सेंटीमीटर वाले घन आ सकते हैं। नेक्स्ट है, बड़े घन की ऊंचाई में एक सेंटीमीटर किनारे वाले कितने घन आ सकते हैं? तीन सेंटीमीटर की ऊंचाई दे रखी है बड़े घन की, इसका मतलब तीन एक सेंटीमीटर वाले घन आ सकते हैं। बड़े घन को पूरा भरने के लिए एक सेंटीमीटर किनारे वाले घनों की संख्या बतानी है, तो एक सेंटीमीटर किनारे वाले घनों की संख्या हो जाएगी दो गुणा छः गुणा तीन, यानी दो लंबाई में घन लिए थे हमने, चौड़ाई में छः घन लिए थे, ऊंचाई में तीन घन लिए थे। तो जब दो गुणा छः गुणा तीन को करेंगे तो छत्तीस आंसर आएगा और यही छत्तीस सेंटीमीटर घन हमारा आंसर होगा। बच्चों, ठोस चीज़ों का आयतन ज्ञात करने के लिए हम उसमें पूरी तरह भर सकने वाले एक सेंटीमीटर किनारे वाले घनों की संख्या को गिनते हैं। किसी भी घनाभाकार वस्तु के आयतन को ज्ञात करने के लिए हम उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को गुणा करते हैं। अब हमें नीचे दिए गए घनों का आयतन ज्ञात करना है। लंबाई दे रखी है फर्स्ट चित्र में दो सेंटीमीटर, चौड़ाई है छः सेंटीमीटर और ऊंचाई है तीन सेंटीमीटर। तो इसका आयतन हो जाएगा दो गुणा छः गुणा तीन, कितना आएगा? छत्तीस सेंटीमीटर घन। लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई आयतन कहलाती है। यही इसका फॉर्मूला भी होता है। अगर आपसे कोई पूछे घनाभ का आयतन क्या होता है तो उसका आयतन होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई।
नेक्स्ट है, जो फिगर दे रखी है उसमें लंबाई है दो सेंटीमीटर की, चौड़ाई है तीन सेंटीमीटर की, ऊंचाई है पाँच सेंटीमीटर की। तो इस क्षेत्र का आयतन हो जाएगा दो गुणा तीन गुणा पाँच, कितना होगा? तीस सेंटीमीटर घन। नेक्स्ट चित्र में लंबाई तीन सेंटीमीटर की है, चौड़ाई भी तीन सेंटीमीटर की है, ऊंचाई भी तीन सेंटीमीटर की है। इसका मतलब ये एक घन है जिसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों बराबर होती हैं, वो घन कहलाती है। तो इसका आयतन हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन, यानी सत्ताईस सेंटीमीटर घन। नेक्स्ट क्षेत्र में लंबाई है चार सेंटीमीटर, चौड़ाई है पाँच सेंटीमीटर, ऊंचाई है तीन सेंटीमीटर। तो आयतन हो जाएगा चार गुणा पाँच गुणा तीन, साठ सेंटीमीटर घन। सिक्स्थ क्वेश्चन है, अगर एक पाँच रुपए के सिक्के का वजन नौ ग्राम है तो निम्न वजन में कितने सिक्के होंगे? सिक्कों का वजन नौ किलोग्राम, तो सिक्कों की संख्या कितनी होगी? हजार। बच्चों, आपको ये भी ध्यान रखना है कि नौ किलोग्राम को नौ हज़ार ग्राम भी लिख सकते हैं। इसी से ही हमने जाना कि नौ किलोग्राम सिक्कों के वजन में सिक्कों की संख्या हजार होगी। पैंतालीस किलोग्राम सिक्कों के वजन में सिक्कों की संख्या कितनी होगी? पाँच हज़ार। और अठारह सौ ग्राम में सिक्कों की संख्या होगी दो सौ। और एक किलोग्राम एक सौ पच्चीस ग्राम में एक दो पाँच यानी एक सौ पच्चीस सिक्कों की संख्या होगी। लास्ट क्वेश्चन है, सोनू और अंकिता सब्जी मंडी गए और कुछ सब्जियां ली जो नीचे लिखी हैं। सोनू ने दो किलोग्राम आलू लिए, आधा किलोग्राम टमाटर लिया, एक किलोग्राम प्याज लिया, आधा किलोग्राम गाजर ली और एक किलोग्राम गोभी ली। अंकिता ने एक किलोग्राम पत्ता गोभी ली, आधा किलोग्राम गाजर ली, एक किलोग्राम आलू लिया, आधा किलोग्राम शिमला मिर्च ली और किलोग्राम टमाटर लिया। अब हमें बताना है किसका झोला ज़्यादा भारी होगा, सोनू का या अंकिता का? तो सोनू का झोला ज़्यादा भारी होगा। कैसे? दो में आधे को जमा करो, एक को जमा करो, आधे को जमा करो और एक को जमा करो, पाँच किलोग्राम आ जाएगा। ऐसे ही अंकिता का एक आधा एक आधा एक जमा करने पर चार किलोग्राम बनेगा। अब पाँच किलोग्राम सोनू का झोला था और चार किलोग्राम अंकिता का झोला था, तो भारी झोला हुआ सोनू का झोला। तो बच्चों, ये थी क्लास फिफ्थ की मैथ्स की worksheet 28। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आपको आगे भी ऐसी ही वीडियोस मिलती रहे और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियोस डालें आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आ जाए।